तो आज मैंने Q&A session रखा है आपको जो भी डाउट है उन सारे questions के मैं answers हो दो तो सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूँ कि अभी जो PNST के form आया है उस पे केवल जो autonomous college होते हैं वही mention है और जो DHS department होता है मतलब government college उसमें भी वेंसन नहीं है मेभी आगे चल के हो सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं question first question है the DMA college में स्टाइफन मुलती है क्या तो सबसे पहली बात है कि DMA college होते हैं मतलब autonomous college तो वह सेम government college के जैसे ही होते हैं बट उन में जो है जैसे four year का course होता है तो उस पे हर साल 28 मदब 28,000 रुपए जमा करने होते हैं इसके साथा dress वगएरा इन सभी का खर्च भी हमें उठाना होते हैं और रही बात स्टाइफन की तो जैसे government college में स्टाइफन मिलती है वैसे मतलब कि autonomous college में भी स्टाइफन मिलती है government college में 35,000 रुपए पर मन्त आती है autonomous college में 35,000 रुपए पर मन्त इस्टाइफन मिलती है इसके अपना information दे दे और जो अभी PNST का एक्जाम होने वाला उससे government college मिल जाए मतलब की जो DHS department है वहां की college मिल जाए अगला question है विरेंद्र पटेल डीयमी की four year की fees कितनी होती है प्लीज बताएए तो जो डीयमी मतलब admission लेता तो देखो सेजल दी college में iPhone अला हुए क्या देखो college में college में तो नहीं लेकिन hostel में जहां हम रहते हैं वहां कुछ भी रख सकते हैं मतलब phone वगर रख सकते हैं पर वह अपनी responsibility कि अपना मतलब अपनी समान की चीज ध्यान खुदी रखे अगला question है इस्तूती पांडेगा मेरा BST complete है क्या मैं PNST का form fill कर सकती हूं प्लीज reply तो देखो कोई भी कुछ भी कर रहा हो वह PNST का form कर सकते हैं मतलब फिल कर सकते हैं बस से 12 में उसका biology सब्जेक्ट होना चाहिए और जैसे BST में किसी ने रख रहा होगा तो वह भी फिल कर सकते हैं अगर वह पास हो जाता है इस एक्जाम को पास कर लेता है तो बस उसे अपने उस college से टी से निकलवा के लाने होगी उसके बा सब्सक्राइब कर देना होगा हाँ तो 28,000 पर दीना होगा उसके सांस अड्रेस वगएर कभी और भी खल्चाते हैं अगर DME में मतलब ऑटनोमस college मैंडिमिशन होता है तो नहीं दीना पड़ता फिर अगला question है नम नम उनका question है कि अगर hostel में ना रहना हो क्या रूम से रह सकत अगला है कि मेरे college की एक girls का मतलब एक लड़की है उसका घर only college से 15 मिट की दूरी में पर फिर भी उसे अपने खर में नहीं रहने देते हैं होस्टल पे ही रहती है तो अगला है दी में 2005 की हूँ तो मैं यह फॉर्म एपलाई कर सकती हुए तो देखो तो यह जो फॉर्म में मतलब पिछले साल एक्जाम नहीं हुआ था हुआ था लेकिन 2020 वालों का हुआ थे क्योंकि कोरोना की तारह लेट हो गया है तो 2021 में जो 17 एर का था था ना वो लोग यह एक्जाम दे सकते हैं तो एक्जाम देने के लिए जो एज है वो दो एक अक्टूबर 2004 इसके उपर की ज जो गौर्मेंट कॉलेज की पिए एक्जाम है थोड़ी तरह पहले बताए कि डियामी का आया हो सकता है कि इसी में डियाचेस कभी हो जाए और दौनों कॉलेज इसी से मले फिर अगला कुश्यन है दी प्लीज बताएं कि एक मंथ पढ़ाई करकी पिए एक्जाम निकाल सकते देखो जिसका 12 हुआ है करेंट में और यदि वो 11 12 की एक्टी बुक सारी कंप्लीट कर लेता है तो अराम से निकाल सकते हैं अगला कुश्चन है डियामी गॉलिज में स्टाइफंड मिलती ही क्या हा मिलती ही सेम गवर्मेंट के जैसे ही डियामी फिर अगला दी इसमें 11 12 का कंप्लीट स्लेवस आता है कि 11 12 में जितने भी जितने भी जितने भी चैप्टर सारे नहीं आती कुछ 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 चैप्टर्स कर जाते हैं बाकि और जिसने 11 12 पढ़ ली तो इस एक्जाम को क्रेट कर सकते हैं फिर अगला कोश्चन है वी इस बार तो 28,000 फीस लगेगी तो हम अपने स्टाइफंड से कैसे मैरेज करेंगे स्टार्टिं में जब आपका एडमिशन होगा तो पैसे तो आपको देने ही पड़ेंगी और जो स्टाइफंड होती वे अडमिशन की जस्ट बाद नहीं आने लगती है इस्टाइफंड कम से कम 5-6 मन के बाद ही आती है फिर अगला कुशन जो है मिटाली का इंटरेंट से एक्जाम हर साल होता है लेक्स एर भी हुगा कि हा ऑग्धाम हर साल हम मेवी ठेट होंगे वाश से करोहां गया पहर आज्ट होगा थि अगला है इस देश्र when kोलेजी कर रहा हैं फिर अगला गोस्टन जो है वो ड्रीम हर्म इस क्ट्रेंगे जुट्टीमि आपका कॉलेज है उसमें पढ़ाया जाता है या फिर दॉक ट्रेनिंग आप et लीकोर मिलती है च्ट्टी बनलती है फ़्म में हम लोग को तो काफी है एक मन्त की हमें जो समर विकेशन मिलती है दिवाली होली और रक्षामंदन इन सममें 10-10 दिन की शुट्टी अलग से होती है और मेडिकल की विदस दिन की शुट्टी हो जाती है चुट्टी की टेंसर नहीं रहती है बाकी इनका कुछ्छन है कि पढ़ाया जाता है या पर डॉ जाली वादे इसमें सेनिर नर्सिंग ऑफिसर की पोस्टी मिलती है डॉक्टर नहीं वह दोटे है और बाकी यहां पर हम लोग को पढ़ाया भी जाता है मैं इसके साथ साहद हमें पर टाइम होस्पिटल भी जाना होता है जहां पर हमें सारे काम सीखने होते हैं जो भी मतलब सारी गल्स रहती हैं मस्ती करते रहो अल टाइम हां बट स्टार्टिंग मजाओ थो थोड़ी फैमिली की याद आती है मैं तो स्टार्टिंग बहुत जाद हो थी ति क्यूंकि मुझे अपने घर की बहुत आद आती है फिर अगला कुश्चन जो है स्मार्ट गॉय का दी है फ डिया चस वाले कॉलेज में ट्रेडिंग करने के बाद भी आपको गॉर्मेंट जो मिलती हैं तो दौनों ही कॉलेज अच्छे होते हैं बस बस डीया मी की मतलब ऑटनोमस कॉलेज यह पीज देनी होती है फिर अगला कोशन अम रदल के तो आप अगला की बीएमस कॉलेज के तो आप एक पर आप कॉलेज चूस करेंगे कांसलिंग टाइम तो आपको अराम से मिल जाएगा वैसे जो ड्याइम को लिज़ा शागर कम आपकर मेरी सश्टर दी है तो देखिए तयारी करी अदमीशन होगा तो मतलब अगर आपको कॉलेज मिलता है तो आप बताईए का मिरस सब्सक्राइब करने के बाद चार साल की ट्रेनिंग कंप्रीट करने के बाद डारेक्ट गॉवर्मेंट डॉक्टर बन जाते हैं सब्सक्राइब करने के बाद चार साल की ट्रेनिंग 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 पर फैर अगला कोशन थो है है वो सरिता आपका हुआ को लिए चाल रहा है तो मेरा फ़र्स इयर चल रहा है गॉर्मेंट खॉलेज है पर अगला कोशन चाहद कि लो दी यह अग्जाम अगला है मॉनिका दीदी क्या आपने एक्जाम टाइम पर जो दो महीने का टाइम इलता है उस पर दयारी की है सारे चैप्टर्स पड़े हैं या फिर चार पांच एयर की जो कुश्चन पेपर होते हैं वह भी सॉल्टी है तो देखो मैंने 11-12 के सारे चैप्टर्स भी कम्प्लीट किये थे इसके साथ मैंने जो 10-year-old कुश्चन पेपर की बुक आती है वह भी सारी कम्प्लीट करी थी बाकी पड़ा मैंने भी जादा नहीं है उल्ली दो मन्ती बढ़ा है एक दो मन्त महीं फिर अगला है आचल दी क्य जादा एजी ही नहीं होता है हाँ बर जो अच्छे से प्रप्रप्रेशन करता है उनका ही फर्स्ट वाल में निकल बाता है तो आप अच्छे से प्रप्रप्रेशन करिए 11-12 के अन्स एक पूरी कम्प्री प्रीट करिए इसके साथ 10-year ओल्ड कोश्चन पीपा लड़ी करिए आप easily इस exam को निकाल देंगे और अभी भी ज़्यादा time मतलब गया नहीं है एक मन्त में आप काफी कुछ कर सकते हैं फिर अगला है IUC का दी क्या autonomous college से भी direct government job मिलती है अगर autonomous college में भी आप training करते हैं तो वहां से भी government job मिलती है फिर PNST exam के बाद क्या government college direct मिल जाता है government college direct नहीं मिलता है PNST का exam होता है उसके बाद अभी के marks आते हैं counseling होती है और जिस जिन भी girls के marks high होते है उन लोगों को government मिलता है college फिर उसे थोड़ी कम जिसके होते है उन लोग को autonomous college मिल जाता है फिर अगला खुशन नहीं है आपको college से बाहर जाने देते हैं तो देखो college से बाहर जाने देते हैं सेटर्डे और संडे को हमारी outing होती है तो हम लोग जा सकते हैं जिसको जो भी समान वगएरा लेना होता है सब लेकिया जाते हैं फिर अगला question है सौमी दी PNST exam देने के बाद क्या बनते हैं PNST exam देने के बाद senior nursing officer की post मिलती है फिर अगला question है अंकिता दी admission के तुरंत बाद scholarship मिलने लगती है क्या या थोड़ी time बाद मिलती है देखो admission तो हमारा हो जाता है admission के कम से कम 5-6 मन्थ बाद ही stipend आती है admission के तुरंत बाद कुछ भी नहीं आता बाकि हाँ जस दिन से हमारा admission होता है उसी दिन से हमारी stipend काउंट होने लगती है पिर अगला question है PNST के बाद exam कहा होता है तो देखो PNST के जब हम फॉर्म फिल करने जाते हैं तो वहां पर बहुत सारे center दिये होते हैं और कि मेसमनी केतनी होता है तो गौर्नम्ंन फिल्मन कोलेज हो या ओटनोमास चॉलेज हो किसी भी ऐश्य में जो इसक जो इसक फॉलेजमें मादब दोनों ही कॉलेज में स्कॉलर से खाठी亮 हजार लृप्रमथ मिलती है और मेसमनी हमारी कॉलeज में 2000 रुपए देनी होती है पार मन्त पारी सारी कॉलेज अलग होती है जिसके यही एक्जाम होता था इसमें से जिसके हाई माक्स रहते थे उसको PNST मतलब की ये senior nursing officer की पोस्ट वाला मिल जाता था तर टेनिंग करने के लिए और जिसके थोड़े कम माक्स होते थे उसका जो है GNST में हो जाता था और उससे कम जिसके माक्स होते थे उसका Autonomous College में हो जाता था ब कि दौनों कॉलेज ही बेस्त है तो फ्रेंड्स जादा टामने लगा है तो इन इतने ही कोशन्स नोट किया थे और इन सभी के में रेपलाई ले दिया है इसके साथ आप एक्जाम दीजिए और उसके साथ आपको जो भी कॉलेज मिलता है तो आप बाद में मुसे कमेंट मैं कि आपको कोई बी हल्प सकते है और ऐसे वीडियो के लिए लाइक सेर इन सब्सक्राइब मैं यूटूब चैनल